फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल knowledge fatafat में। मेरा नाम है विशाल प्रजापति। तो गाइस, यूपी scholarship की last date को 30 नवंबर तक बढ़ाने को लेकर आज की डेट में एक बड़ी अपडेट आ रही है। जी हाँ गाइस, साथ ही 75 परसेंट अटेंडेंस, काउंसलिंग का मैटर और 60 परसेंट इंटरमीडिएट या प्रीवियस ईयर में जो ये रूल लागू हो रहा है, ये छात्रवृत्ति में छात्रों के लिए सिरदर्द बन चुका है। जी हाँ गाइस, क्योंकि अलग-अलग कॉलेजों में अलग-अलग रूल है, तो सब कुछ आपको डिटेल में बताऊंगा और जो अपडेट आ रही है last date बढ़ाने को लेकर 30 नवंबर तक, उसके बारे में बात करेंगे। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। यार यहाँ पर आप लोग कॉर्नर में देख सकते हो कि 11 नवंबर की डेट में ये अपडेट आई है लखनऊ से अमर उजाला के न्यूज़पेपर में कि उपस्थिति सत्यापन के चक्कर में फंस रहा छात्रवृत्ति फॉर्म, और यहाँ पर 30 नवंबर तक last date बढ़ाने को लेकर एक बात कही जा रही है। यहाँ पर नीचे देखोगे, अभी सारी चीज़ें आपको समझाता हूँ। पहले यहाँ पर देखिए, यहाँ पर बोला जा रहा है कि छात्रवृत्ति उपस्थिति सत्यापन के चक्कर में फंस रहा छात्रवृत्ति फॉर्म। उपस्थिति सत्यापन मतलब अटेंडेंस 75% वाला फंडा। समाज कल्याण विभाग की छात्रवृत्ति योजना के लिए ऑनलाइन आवेदन करने के बाद ल वी वी मतलब लखनऊ विश्वविद्यालय के छात्र अब विश्वविद्यालय के छात्रवृत्ति अनुभाग में फॉर्म नहीं जमा कर पा रहे। फॉर्म के साथ पचहत्तर परसेंट अटेंडेंस वेरीफाई होने की अनिवार्यता की राह में रोड़ा अटक रहा है। छात्रवृत्ति यहाँ पर देखो, सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन व हॉस्टल आवंटन में भी समस्या। और यहाँ पर क्या हो रहा है, लखनऊ विश्वविद्यालय अलग-अलग जगहों पर हर यूनिवर्सिटी देखो अपना अलग-अलग रूल लगा रही है। तो लखनऊ यूनिवर्सिटी में क्या हो रहा है, छात्रवृत्ति फॉर्म के साथ साथ जो हार्ड कॉपी जमा करोगे फाइनल, उसके साथ साथ आपको अटेंडेंस की अनिवार्यता अपने कॉलेज के जो भी हेड हैं वहाँ पर उनसे वेरीफाई कराना पड़ेगा कि आपकी अटेंडेंस 75% है। वेरीफाई करा के उसकी भी फोटो कॉपी या उसको भी आ, मतलब अपने छात्रवृत्ति फॉर्म के साथ अटैच करके जमा करोगे तभी वो लोग छात्रवृत्ति का फॉर्म ले रहे हैं। जबकि ए के टू के कॉलेजों में शायद ऐसा नहीं हो रहा, 75% वाला मतलब वेरीफाई नहीं करना पड़ रहा है। तो अलग-अलग यूनिवर्सिटी अलग-अलग रूल ले रही है, क्योंकि रूल ये गवर्नमेंट ने बोला है कि 75% से अटेंडेंस कम रहेगी तो आपको scholarship का लाभ नहीं दिया जाएगा। उसी के साथ काउंसलिंग वाला देखो मैटर है, बहुत सारे कॉलेज वाले बिना काउंसलिंग वालों का भी फॉरवर्ड कर रहे हैं, बहुत सारे कॉलेज वाले नहीं कर रहे हैं। उसके साथ ही बहुत कॉलेज वाले 55% से कम वालों का फॉरवर्ड नहीं कर रहे, बहुत कॉलेज वाले 60% से कम वालों का नहीं कर रहे। वो कॉलेज वाइज वेरी करता है। लेकिन मेरे हिसाब से अगर एक रूल रहता है, अगर रूल ऐसा रहता तो सभी कॉलेज वाले एक ही रूल फॉलो करते। ये कॉलेज वाले अपने मन से अपने अपने लेवल पर जो भी चीज़ें कर रहे हैं, तो अगर ऐसा आपके भी कॉलेज में है काउंसलिंग से नहीं फॉरवर्ड कर रहे तो एक बार रिक्वेस्ट करिए, आप अपने तरीके से उनको समझाइए कि सर फॉरवर्ड कर दीजिए। आप समझदार हो कि अपने तरीके से जैसे भी समझा सकते हो समझाइए, क्योंकि इसमें कुछ कहा नहीं जा सकता है। रूल तो गवर्नमेंट ने सभी लागू करवाया है। अब कहीं पर एक रूल लागू हो रहा है, कहीं पर दो रूल लागू हो रहा है, कहीं पर तीनों हो रहा है, तो अलग-अलग मैटर है। अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर बोला कि सैकड़ों छात्र छा-, आवेदन से चूके। बोला गया कि छात्रवृत्ति योजना के लिए समाज कल्याण विभाग में ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तिथि 7 नवंबर थी।
अंतिम तिथि बीतने के बाद सैकड़ों छात्र आवेदन से चूक गए हैं। अब यहाँ पर बोला गया है कि इसका प्रवेश नहीं हो पाया था, बहुत सारे छात्रों का, बहुत सारे छात्रों का रिजल्ट नहीं आया था। तो इसको देखते हुए जो कुल कुल सचिव हैं संजय मेधावी ने बताया कि कुलपति के अनुमोदन के पश्चात समाज कल्याण विभाग को आवेदन की अंतिम तिथि 30 नवंबर तक विस्तारित करने का अनुरोध करेंगे। मतलब जो कुल सचिव है लखनऊ यूनिवर्सिटी के संजय जी, उन्होंने बोला कि कुल सचिव कुलपति से जैसे ही हमको मतलब परमिशन मिल जाती है, उनसे अनुमोदन लेने के पश्चात हम लोग समाज कल्याण विभाग में 30 नवंबर तक लास्ट डेट बढ़ाने का अनुरोध करेंगे। और जहाँ तक चांसेस भी है कि अपडेट अगर बढ़ेगी अगर बढ़ेगी नहीं मतलब बढ़ेगी ही। अब देखो चार दिन हो गया, अभी तक ऑफिशियल नोटिस आई है, जाहिर सी बात है नहीं आई, मुझे भी पता है। लेकिन हाँ, अब चार दिन बाद गवर्नमेंट ऑफिशियल नोटिस निकालेगी, पाँच दिन बाद निकालेगी, छः दिन बाद, चाहे जब भी निकालेगी, लेकिन निकालेगी। और चांसेस यही है कि उसको थर्ड चरण मान के फॉर्म भरवाया जाएगा। सिंपली आपको क्रोम ब्राउज़र पर boards exam dot com search कर लेना है। जी हाँ गाइस, जैसे ही सर्च करोगे तो आप लोग बोर्ड्स एग्जाम की ऑफिशियल साइट पर चले आओगे। नीचे स्क्रॉल करते हुए आना है, यहाँ पर आपको UP scholarship payment status, UP scholarship online 2022 थी। तो देखो ऑनलाइन फॉर्म भरने के लिए यहाँ पर आपको यूपी scholarship ऑनलाइन 2022-23 पर क्लिक करना है। बाकी बहुत सारे छात्र पूछ रहे थे कि सर अब हमारा जो स्टेटस आएगा लास्ट नवंबर या दिसंबर में, तो उसको कहाँ से चेक कर सकते हो। उसको चेक करने के लिए यूपी scholarship पेमेंट स्टेटस का जो ऑप्शन दिखता है, सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। नया इंटरफेस आएगा, इस पर क्लिक कर देना है। स्क्रॉल करते हुए नीचे की तरफ आपको आना है। तो देखो यहाँ पर आपको लिंक दिया गया है कि check status and correction pre matric post matric सभी के लिए अलग अलग, किसी पर भी आप लोग क्लिक करके, यहाँ पर अभी ये वाला चल नहीं रहा है तो फ्रेश पर देखते हैं, ये भी अभी साइट काम नहीं कर रही है। तो आपको नीचे आना है, यहाँ पर कई लिंक अवेलेबल करा दी गई है। अगर एक लिंक काम नहीं करती तो आप लोग दूसरे लिंक से भी चेक कर सकते हो। तो यहाँ पर देख सकते हो आपके सामने ओपन हो चुका है। तो यहाँ पर अपना registration number, date of birth, password डाल के अपना स्टेटस चेक कर सकते हो। फिलहाल के लिए बता दूँ अभी स्टेटस नहीं शो कर रहा है, जब स्टेटस शो होगा तो आपको यहाँ से आके चेक कर लेना है। ये मैंने आपको तरीका बताया है। फॉर्म अप्लाई करने के लिए आपको फिर से बता दे रहा हूँ, यूपी scholarship ऑनलाइन 2022-23 पर जाके आपको फॉर्म अप्लाई करना है। तो चलिए मिलेंगे नई वीडियो में नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।